Hello friends, welcome back to my channel. तो आज आप लोगों ने थंबनेल में तो देख ही लिया है, मैं आज आप लोग को पोटली बनाना बताऊंगी, वो भी बहुत इजी तरीके से, बस आप मिनटों में बना सकते हैं। साथ ही मैं आपको high neck blouse cutting की भी पूरी डिटेल वीडियो बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये एक 34 साइज़ का ब्लाउज़ होने वाला है। इसकी लेंथ और पूरी मेजरमेंट मैंने यहाँ पर दे दी है, देख सकते हैं। और हमेशा आप लोग याद रखिएगा कि जब भी आप high neck blouse बनाएंगे तो जो शोल्डर है वो हमेशा ज़्यादा रखनी है। अगर साढ़े पाँच है आपका शोल्डर तो आप ज़्यादा रखिए, सात या साढ़े सात रखिए। इसके बाद देखिए मैंने आर्म होल साढ़े छः लिया है, चेस्ट मैंने यहाँ पर साढ़े दस इंच लिया है क्योंकि डेढ़ इंच हमारा मार्जिन है, और कमर मैंने दस इंच लिया है। इसके बाद देखिए कुछ इस तरह का शेप दे देंगे, जैसे नॉर्मल ब्लाउज़ हम ड्रॉ करते हैं सेम वैसे ही हमें ड्रॉ करना है। और देखिए मैंने यहाँ पर गले की जो चौड़ाई है नेक की वो तीन इंच लिया है। और देखिए यहाँ आप एयर होस्टेस के लिए जितना मन आप उतना इसको डीप रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो इंच का जो है डीप रखा है। इसके बाद देखिए मैं इसको कट कर लूँगी। एयर होस्टेस नेक जब भी आप बनाएं एक डेढ़ इंच या फिर दो इंच उतना ही रखें। देखिए नेक का जो डीप है वो, इस बाद मैं इसको कट कर लूँगी और ये एक बैक ओपन ब्लाउज़ होने वाला है। अब मैं इसके मेन फैब्रिक पर भी जो है इसके लाइनिंग को बैठा कर कट कर लूँगी। जब भी आप लोग पोटली बैक में लगाएंगे जो डिज़ाइन है उसमें आप बैक ओपन ही रखिएगा ब्लाउज़ का, तो ये ज़्यादा अच्छा फिनिशिंग आएगी इस ब्लाउज़ की। तो उस तरह देखिए मैं सेम जो है वैसा ही ब्लाउज़ रेडी करूँगी आज। तो चलिए अब इसकी stitching बताती हूँ। तो फ्रेंड्स उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हर दिन कुछ नया सीखने के लिए, घर बैठे ही बहुत कुछ नया जानने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स इसके दो पार्ट होंगे। तो मैं सबसे पहले इसके मेन फैब्रिक को जो है इसके लाइनिंग के ऊपर बैठाकर चारों तरफ से स्टिच कर लूँगी ताकि ये पूरी तरह से सेट हो जाए। देखिए कुछ इस तरह से इस साइड से भी मैं इसको स्टिच कर लूँगी। देखिए कुछ इस तरह से मैंने इसको स्टिच कर लिया है ताकि ये सेट हो जाए अच्छे से। अब जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम लोग कट करके निकाल लेंगे। इसके बाद इसमें हमें पट्टी लगानी होती है जो हुक के लिए हम लोग होल बनाते हैं। तो हमेशा आप लोगों को पता होगा कि राइट साइड में हम हमेशा हुक लगाते हैं और लेफ़्ट साइड में जो है हुक को लगाने के लिए होल बनाते हैं। तो उसके देखिए तो ये हमारा जो है लेफ़्ट साइड में ही है। तो इसमें देखिए मैं इस तरह का पट्टी ऐड कर रही हूँ, पीछे से इसको लेके आगे की तरफ फोल्ड कर रही हूँ। ये मैंने अपने हर एक वीडियोस में दिखाए हैं कि आपको ऐसे ही हुक की पट्टी लगानी है। तो आप जब भी बैक ओपन ब्लाउज़ हो तो आपको कहीं से भी कोई गैप नहीं दिखेगा और बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी अगर आप इस तरह से पट्टी ऐड करते हैं तो।
तो देखिए मैंने इसको ऐड कर लिया है इस तरह से। अब जो है दूसरे साइड जो दूसरा पार्ट है हम उसको भी रेडी कर लेंगे। देखिए मैं इसको भी स्टिच कर लूँगी चारों तरफ से। अब हम लोग इसमें जो है हुक के लिए पट्टी ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने एक डेढ़ इंच का जो है अस्तर यानी लाइलिन का पट्टी कट किया है। एक तरफ हमें मेन फैब्रिक लगाना है, एक तरफ जो है लाइलिन। तो इस तरफ जहाँ हुक होगा वहाँ लाइलिन की पट्टी होगी। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं सीधे की तरफ इसको बैठा रही हूँ और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है। तो यानी जो है दोनों पट्टी जो है ऑपोजिट होते हैं। ये पट्टी सामने की तरफ बैठ के अंदर की तरफ फोल्ड होती है और हुक के लिए होल वाली पट्टी जो है अंदर की तरफ बैठाकर सामने की तरफ फोल्ड होता है। तो इस बात को आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा और कोई भी डाउट हो तो आप लोग मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। देखिए कुछ इस तरह से हमें करना है। और मैं यहाँ पे एक चाप सिलाई लगा रही हूँ ताकि जो है ये आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए और हेम करने में हमें कोई दिक्कत ना हो। तो अब फ्रेंड जो हम लोग मेन जो हमारा पार्ट है potli banana, तो देखिए मैं दो कलर के यहाँ पर कपड़ा ली हूँ, फैब्रिक ली हूँ। एक तो जो मेन ब्लाउज़ है वो और एक दूसरा जो उसके मैचिंग साड़ी जो है उस कलर का मैंने लिया है। तो देखिए बस हमें इसको इस तरह से कट करना है, छोटा-छोटा जितना भी आपको लगे आप उस हिसाब से कट कर सकते हैं इसको स्क्वायर शेप में। देखिए मैं बहुत सारा कट कर लूँगी क्योंकि हमें बहुत सारे बनाने हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं जो भी आपकी ब्लाउज़ की लेंथ हो। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको बहुत सारे कट कर लिए हैं स्क्वायर शेप में, कुछ इस तरह का। देखिए अब हमें जो है थर्मोकॉल का जो बॉल लेना है, देखिए, और इसको हमें बस इसमें इस तरह से रैप करना है और धागे से इसके जो मुंह के सामने अच्छे से हमें इसको बांध लेना है ताकि ये खुल ना जाए और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास ये कॉटन, ये जो थर्माकोल बॉल नहीं है तो आप अपने बचे हुए कपड़े से बना सकते हैं। इसके भी मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर मेरी पिछले वीडियोस पे देख सकते हैं, या फिर मैंने आई बटन पे इसका लिंक दे दिया है, आप लोग वहाँ से भी देख सकते हैं। तो देखिए इस तरह मैंने बहुत सारे बना लिए हैं, कुछ जो है ब्लाउज़ वाले कपड़े के और कुछ जो है साड़ी के कलर के, ताकि दोनों मैच लगे। अब हम लोग इसको जो अपने ब्लाउज़ पे सेट करेंगे। तो देखिए हमें कहाँ सेट करना है, जहाँ पर हम हुक लगाएंगे उस वाले पट्टी में हमें इसको सेट करना है, कुछ इस तरह से। तो देखिए मैंने दो कलर इसलिए लगाया है क्योंकि देखिए जो हमारा साड़ी का कलर है वो देखिए स्काई कलर आपको दिख रहा होगा, स्काई ग्रीन है, तो हम उसको दो लगाएंगे और ब्लाउज़ वाले कपड़े को एक लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से हम लोग पूरा जो है इसी तरह का चेन बनाकर इसको सेट करेंगे। ये इसलिए फ्रेंड्स ताकि दो कलर से ये ज़्यादा अच्छा दिखेगा, ज़्यादा अच्छा हाईलाइट लगेगा दूर से ही। आप लोग चाहे तो एक कलर के भी बना सकते हैं। और देखिए मैं इसको एकदम साइड साइड में रख कर इसको स्टिच करूँगी। अगर आपके पास वो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है तो इसमें और भी अच्छे से वो सेट हो जाएगा, लेकिन बहुतों के पास नहीं है, इसलिए मैं इसी मशीन में आप लोग को दिखा रही हूँ कि कैसे करना है इसको।
देखिए कुछ इस तरह से मैं एक एक करके जो है उसी तरह से मैं सारे बॉल्स को सेट कर लूँगी। देखिए कुछ इस तरह से एक एक करके हम लोग करते जाएंगे और बहुत धीरे धीरे इसको करना है ताकि जो है ये बहुत सुंदर लगे। देखिए अब मैं बाकी सबको भी इसी तरह से सेट कर लूँगी। देखिए मैंने सारे बॉल सेट कर लिए, सेम दो ग्रीन और एक पिंक कलर का। इस बार हम इसमें पाइपिंग ऐड करेंगे इसके नेक में। तो इसके लिए मैंने देखिए इस कलर का पाइपिंग भी ले लिया है कपड़ा। इसको तिरछा पट्टी हम लोग कट करेंगे क्योंकि हमारा नेक जो है वो राउंड नेक है, इसीलिए हम लोग इसको तिरछा पट्टी कट करके ही पाइपिंग सेट करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर कपड़ा ले लिया है पाइपिंग का। अब हमें जो है इसको सीधे की तरफ बैठाना है, बस हाफ इंच का सिलाई लगाना है और इसी तरह का हाफ इंच का सिलाई हम पूरे जो है नेक में लगाते रहेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। अब जो है फ्रेंड्स हमें जो है अपने सीधे तरफ जो है इसको इस तरह उल्टे तरफ हमें इसको फोल्ड करके जो है अंदर की तरफ रखना है और सीधे तरफ में जितना आपको चौड़ा पाइपिंग चाहिए आप उतना ही रखिए और बस साइड साइड में जो है सिलाई लगाते जाइए। मेरे चैनल पे आपको पाइपिंग रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी, तो अगर आप पूरी फिनिशिंग के साथ पाइपिंग बनाना सीखना चाहते हैं तो ज़रूर देखिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको बना लिया है और मैं बैक में एक और सिलाई लगाऊंगी ताकि हमारी पट्टी जो है पूरी तरह से सेट हो जाए। देखिए एकदम पट्टी के किनारे किनारे मैं इसको स्टिच कर रही हूँ। हमारा एक साइड तो रेडी हो चुका है फ्रेंड, दूसरे साइड में मैं सेम उसी तरह के जो है पाइपिंग ऐड कर लूँगी। देखिए कुछ इस तरह से जो हम लोगों ने पट्टी कट की थी उसी से हम लोग पाइपिंग लगाएंगे। और अगर आप लोग इस तरह से पाइपिंग लगाते हैं तो पाइपिंग की फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आएगी और आपको किसी भी डोरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए मैं इसी तरह से फिर से इसको भी जो है सेट कर लूँगी। फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ पे चाहिए उसके लिए भी कमेंट कीजिएगा। ऐसे मेरे पिछले वीडियोस पे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए थे, उसके लिए thank you. इसी तरह प्लीज़ कमेंट करते रहिएगा और वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो देखिए अब हमारा ब्लाउज़ जो है रेडी हो चुका है, इसका बैक पार्ट और कितना सुंदर लग रहा है देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट।